आप कितने जेतन हैं, इससे तैह होता है कि अपने भाग्य का कितना हिस्सा आप तैह करते हैं कर्म का मतलब है आपका काम आपका जीवन आपने बनाया है ये वो सबसे बड़ी ताकत है जो आप पासे हैं मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ क्या हमारे जीवन में वो लोग आते हैं, जिनका आना हमारी किस्मत या भाग्य में लिखा होता है क्या आप हाली में किसी से प्यार करने लगे हैं शायद आप से, शायद आप से नहीं क्यूंकि मैं रोमांस को खराब नहीं करना चाहता देखे, इसे इस तरह से देखे, आज सुबह नीन से जागने से लेकर इस पल तक नीन के इस हिस्से को छोड़ देते हैं, जब आप पूरी तरह से जाग गए, उस पल से लेकर इस पल तक आपका शरीर अपने आप काम कर रहा है, ऐसा है की नहीं, शारिरिक गतिविदी हो रही है, बाहर और अंदर भी, हो रही है या नहीं, तभी हम जीवित हैं, यह हो रही है मांसिक गतिविदी हो रही है, भावनात्मा गतिविदी हो रही है, उर्जा गतिविदी हो रही है कितना प्रतिशळ ये एक प्रतिशळ से काफी कम है, मेरा विश्वास कीज़े जब आप एक प्रतिशळ से भी कम काम चेतन होकर करते हैं 99 प्रतिशळ से ज़्यादा चेतन है तो हर चीज सायोग लगेगी है ना? सब कुछ ईश्वर का काम लगेगा क्योंकि आपके 99 प्रतिशत काम अचेतन हैं एक काम कीज़े जब आप आज गाड़ी लेकर बाहर जाएं 99 प्रतिशत समय आँखें बंद करके गाड़ी चलाईए आप देखेंगे कि आप कितने लोगों से मिलते हैं लेकिन अगर आप आँखें खोल कर पूरी चेतनता से चलाएं तो आप किसी से इस तरह धमाके के साथ नहीं मिलेगे चीजें बिल्कुल अलग तरीके से होंगी आप कितने चेतन हैं इससे तै होता है कि अपने भाग्य का कितना हिस्सा आप तै करते हैं आप कितने अचेतन हैं इससे तै होता है कि आपकी किसमत कितनी संयोग से चलेगी सब कुछ जो संयोग से होता है हम किसी और शक्ती को इसका कारण बताना चाहते हैं नहीं ये रुकना चाहिए हमें समझना चाहिए कि कारण हम है क्या कोई और शक्ती नहीं है? बिलकुल है ये स्रिष्टी आपने नहीं बनाई, नहीं मैंने बनाई है ठीक है? आपने ये स्रिष्टी नहीं बनाई, नहीं मैंने बनाई है पर एक शक्ती है, लेकिन वो एक बिलकुल अलग आया है और अभी जो आपके साथ हो रहा है, वो पूरी तरह से आपने बनाया है आप जहां से हैं, भारत, ये दुनिया की एक मात्र संस्कृती है जो आपको लगातार बताती रही है, कि आपका जीवन आपका कर्म है कर्म मतलब आपका किया हुआ आपका जीवन आपने बनाया है जो भी हो रहा है हो सकता है आप तारकिक रूप से उसका कारण समझ पाएं हो सकता है न समझ पाएं लेकिन फिर भी आप एक चीज जानते हैं अगर मेरे साथ यह हो रहा है तो यह मैंने बनाया है ये वो सबसे बड़ी ताकत है जो आप पा सकते हैं जब आप समझते हैं कि मेरा जीवन मेरा बनाया हुआ है तो आप तक जो भी हुआ है उससे फर्क नहीं पड़ता आप अपना कल कैसे बनाएंगे मैं पूछ रहा हूँ अगर आप बिल्कुल साफ साफ सो प्रतिशत जानते हैं कि मेरा जीवन मेरा बनाया हुआ है तो आप अपना अगला पल कैसे बनाएंगे आप कल कैसे बनाएंगे आप भविश्य कैसे बनाएंगे सबसे खुबसुरत तरीके से है ना यही होने की जरूरत है झाल झाल